हेलो बच्चों कैसे हैं आप स्वागत है आपका Department of Education की इस 14 अगस यानि की 14 अगस की वर्कशीट में जैसा कि आप देख सकते हैं यह वर्कशीट क्लास 6 तो 8 के बच्चों के लिए है वर्कशीट का नमबर 35 यानि की 35 है हमेशा की तरह यहां आप लिखेंगे अपना नाम और यहां लिखेंगे आप अपने क्लास टीचर का नम तो जैसे आप देख सकते हैं यह वर्कशीट मैट्स की है यानि की गर्णित की है हम ऐसी एक वर्कशीट पहले भी कर चुके हैं जहां पे हमें फलों के नाम दिये हुए थे उनके रेट लिस्ट दे रखी थी और आपको प्राइज निकालना था मुले निकालना था कितना आप शौप के पगर देंगे उसे हिसाब के एक वर्कशीट आज भी हमारे सामने है तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए वर्कशीट शुरू करते हैं मैवा मेरी दीदी फल बहुत चाव से खाते हैं हम अनानास, मौसमी, जामून, लीची, आदी फल जरूर खाते हैं क्योंकि इसमें विटमिन C होता है जो हमें बिमारियों से बचाने में मदद करता है पापा रेट लिस्ट से देखकर हम से कई सवाल पूछते हैं जिसे हल करने में बहुत मज़ा आता है आओ नीचे दिये गए प्रश्णों के हल करें हमें रेट लिस्ट दे रखी है जिसमें हमें बता रखा है कि पपीता है 35 रुपे प्रती किलो लीची है 70 रुपे प्रती किलो मौसमी 40, अनार 90, सेब 120, आम 40, अमरूत 25 और अनानास 80 रुपे किलो इसके बाद आपको कुछ सवाल दे रखी हैं और आपको उन सवालों को सॉल यानिकी हल करना है तो चलिए शुरू करते हैं आईए इन सवालों का हल करें दो किलो आम और एक किलो सेब का कुल मुल्य कितना है अब दो किलो आम आपसे पूछा है ये है आम और आम है 40 रुपे प्रती किलो तो दो किलो आम कितने को हो जाएंगे दो गुणा चालिस और एक किलो सेब का पूछा है तो प्लस कर देंगे एक किलो सेब का मुल्य सेब हैं बच्चों 120 रुपे किलो तो 120 इसमें जमा हो जाएगा तो चालिस को दो से गुणा किया आता है हमारा असी जमा एक सो बीस ये बच्चों आपका हो गया दो सो रुपे पहला हो गया उसके बाद अगला है जो हमारा क्वेशन उसमें पूछा है पापा ने छे सो ग्राम लीची कितने रुपे में खरी ती अब देखे ये लीची दे रखी है सत्तर रुपे की एक किलो हमसे पूछा गया है छे सो ग्राम का मुले तो सत्तर का छे सो ग्राम एक ग्राम में आपको पता है एक हजार ग्राम होते हैं दो जीरो से दो जीरो कट गया एक जीरो से एक जीरो कट गया 6 सते 42 तो आपका उत्तर आ गया 42 रुपए है चलिए अगला देखते हैं अनार की कीमत अमरूत की कीमत से कितनी अधिक है पूछा गया है अनार अमरूत की कीमत से कितना जादा है तो अनार आपको पता है बच्चो 90 रुपए किलो है और अमरूत कितने रुपए किलो दिया हुआ है आपको अमरूत दिया हुआ है 25 रुपए किलो मैं आशा करती हूँ, आपने इतना नोट डाउन कर लिया होगा, अगर आपने नोट डाउन नहीं किया, तो आप इसको pause कर लीजिए और आगे बढ़ लीजिए, सारा का सारा नोट डाउन कर लीजिए pause करके, क्योंकि हम आगे बढ़ रहे हैं, अगला प्रश्न है पांच किलो अनानास का मुल्ले बताईए अब आपको पता है अनानास है 80 रुपे का पांच किलो अनानास की कम आपको प्राइस बताना है तो पांच गुणा 80 कितना होता है पांच अठे 40 400 तो इस तरीके से आपने सारे के सारे प्रश्न सॉल्व कर लिए यही था आज के लिए अब हम कल मिलेंगे कल की वर्कशीट के साथ तब तक के लिए स्टे हेल्दी स्टे सेख